नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम डिस्कस करेंगे UPSSSC PET का जो सिलेबस है उसके बारे में, क्योंकि यूपी में समूह ग के पदों के लिए अगर आप फॉर्म डालते हैं तो उससे पहले आपका ये pet exam क्लियर होना चाहिए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं सिलेबस ये काफ़ी वाइड है, पर जैसे कि ये वन डे exam है तो इसकी आप प्रिपरेशन काफ़ी जल्दी कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि भारतीय इतिहास, जो कि यहाँ पर पाँच अंकों का लगभग क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे, जिसमें आपका सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में है, वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, गौतम बुद्ध, जैन धर्म, जितने भी मुख्य धर्म हैं उनके बारे में है। और फिर आपके जो महत्वपूर्ण राजा हुए हैं, मौर्य वंश में हुए हैं, और सल्तनत, मुग़ल काल, मराठा, जितने भी मुख्य साम्राज्य हुए हैं उनके बारे में, फिर ब्रिटिश राज के बारे में, स्वतंत्रता संग्राम के बारे में यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में होंगे कि जो जो आंदोलन हैं उन मुख्य घटनाएं हुई हैं, और महात्मा गांधी द्वारा जो आंदोलन चलाए गए वो जितने भी क्रांतिकारी आंदोलन हुए हैं, और ब्रिटिश इंडिया के बारे में जो उन्होंने एक संविधान का बेस रखा, क्या क्या एक्ट उन्होंने लागू किए, ये सब पूछा जाएगा। फिर भूगोल के बारे में आते हैं, भारत में और विश्व के भूगोल दोनों ही से क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट जैसे कि नदियाँ हो गई, फिर हमारे भूजल संसाधन, पर्वत, पहाड़ी, इनका इम्पोर्टेंस क्या है और किस तरह की वनस्पति यहाँ पर होती है, किस तरह के मिनरल्स यहाँ पर मिलते हैं। तो और भारत में ही नहीं विश्व में भी क्या क्या इम्पोर्टेंट मिनरल्स होंगे वो उनके बारे में भी हमें बताना होगा। भारतीय अर्थव्यवस्था की बात आती है फिर, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस से इक्यानवे तक जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट थी पंचवर्षीय योजनाएं, उनसे जुड़े क्वेश्चन होंगे कि क्या क्या लक्ष्य इसमें रखे गए और क्या क्या लक्ष्य कि कब कब प्राप्ति हुई, और ये सब पूछा जाएगा।
अब फिर अर्थव्यवस्था में आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकास किस तरह से हुआ, निजी सार्वजनिक क्षेत्र क्या रोल निभाते हैं अर्थव्यवस्था में, हरित क्रांति हो गया और बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो गया। उसके बाद और उसके बाद जैसे कि 2014 के बाद क्या क्या सुधार हुए हैं श्रम में, कृषि में, जीएसटी से नए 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 नियम लागू हुए हैं, उनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाएंगे। भारतीय संविधान, फिर आता है भारतीय संविधान और लोक प्रशासन। तो संविधान से जुड़े बहुत से क्वेश्चन बन जाते हैं। और आपका फिर आपका राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक अधिकार, हमारे कर्तव्य, संसदीय प्रणाली किस तरह का इनका ढांचा होता है, क्या इसमें किस तरह से फॉर्म करते हैं, कानून की जानकारी, किस तरह से नियम कानून बनाए जाते हैं संसद में, उनसे जुड़े हुए क्वेश्चन हो सकते हैं। और आपका केंद्र शासित प्रदेश से जुड़े क्वेश्चन, न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय से जुड़े क्वेश्चन, ये सब की जानकारी आपको होनी चाहिए। उसके बाद हम आते हैं सामान्य विज्ञान। तो आपकी जो सामान्य विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन, जीव विज्ञान से तीनों जुड़े हुए क्वेश्चन होंगे। तो ये सिलेबस काफ़ी वाइड, पर मुझे लगता है कि अगर आप जैसे कि सामान्य विज्ञान है, लूसेंट से आप इसे पढ़ोगे और इनकी तैयारी कर लोगे तो काफ़ी होगा, क्योंकि इसके पाँच क्वेश्चन ही ठीक है आपको मिलेंगे जो कि पाँच नंबर के होंगे। प्रारंभिक अंक गणित है, पूर्ण संख्या, भिन्न दशमलव, साधारण सी बातें हैं। और फिर बात आती है सामान्य हिंदी की, संधि, विलोम, शब्द, पर्यायवाची, जो जो आपका मुख्य टॉपिक इसमें दिए गए हैं। तो इनका लेवल लगभग आपका हाई स्कूल लेवल का ही होगा, उससे ऊपर नहीं जाएगा। सामान्य अंग्रेजी आता है, अंग्रेजी व्याकरण, कुछ आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसके आधार पर क्वेश्चन आपको उस क्वेश्चन के आंसर आपको लिखने होंगे। फिर आपका लॉजिकल रीजनिंग में, ठीक है, वृत्त, लघु, क्रम, रैंकिंग से जुड़े संबंध से, रक्त संबंध से जुड़े क्वेश्चन, और समूह के भिन्न को अलग करना, कैलेंडर, घड़ी से जुड़े क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग जो मुख्य टॉपिक होते हैं वो इसमें आएंगे। फिर करंट अफेयर, करंट अफेयर काफ़ी वाइड होता है, देखेंगे आप दस नंबर के इसमें हैं तो करीब दस क्वेश्चन होंगे। तो इसके लिए आपको कोई स्पेसिफिक चैनल को यूट्यूब पर चलता है उसकी एक दो महीने के तरह की जो वीडियो वो देख लेनी होगी, या कोई पिछले छः महीने के आपका जो करंट अफेयर है कोई बुक आप परचेज़ कर लीजिएगा तो काफ़ी होगा। सामान्य जागरूकता वो भी आपका जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर से ही जुड़ा हुआ होगा लगभग, जैसे कि भारत के जो पड़ोसी, ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे ही आ जाते हैं कि पड़ोसी देश से जो जो कि उनके चल रहा है आजकल श्रीलंका में जो घटनाएँ हो रही हैं उनसे जुड़े हुए क्वेश्चन हो गई, और तो आसपास के कौन-कौन से देश हैं जिससे भारत की सीमाएँ लगती हैं और किन से व्यापार से जुड़े हुए क्वेश्चन हो गए, तो ये सब। और जैसे कि इसमें आपको देख रहे होंगे कि कौन-कौन सी मुख्य पुस्तकें एक तरह से ठीक है अभी चलन में हैं, और आपका लेखक, अवार्ड, पुरस्कार, जल परिवर्तन, पर्यावरण से जुड़े हुए ये सब क्वेश्चन आपको मिलेंगे। फिर आगे है अपठित गद्यांश का विवेचन, विश्लेषण, और आपका उसे पढ़कर आपको आंसर देने होंगे। ग्राफ आपको मिलेगा, तालिका आपको मिलेगी जिससे आपको ठीक है उनमें से पढ़कर आपको उसके आंसर देने होंगे। तो ये सिलेबस है जो कि आपका pet का है। तो इसमें करीब तैयारी के लिए अगर आप डेली पाँच से छः घंटे पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि अभी करीब आपको जितना भी समय बचा हुआ है आज से लेकर ये करीब एक से डेढ़ महीना, तो पैंतालीस से पचास दिन काफ़ी होंगे इसकी तैयारी करने के लिए। और इससे जुड़ी और हम कुछ जानकारी लाते रहेंगे इसकी तैयारी को लेकर। तो अभी फ़िलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you very much.